स्वागतम दोस्तों, तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ सैम्पल पेपर एंड सिलेबस कक्षा चार के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आप वीडियो को पॉज करके डिटेल में अपना सिलेबस पढ़ सकते हैं। पैटर्न की बात करें तो आपको टोटल तीन सेक्शन आएंगे। फर्स्ट सेक्शन शब्द और व्याकरण बोध, जिसे कि हम कहेंगे वर्ड एंड ग्रामेटिकल नॉलेज। इस सेक्शन में टोटल बीस क्वेश्चंस होंगे, हर एक क्वेश्चन एक अंक का होगा। दूसरा सेक्शन है रचनात्मक बोध, जिसे हम कह सकते हैं रीडिंग नॉलेज या फिर क्रिएटिव नॉलेज। इसमें आपको टोटल दस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, हर एक क्वेश्चन एक मार्क का होगा। लास्ट सेक्शन है मेधावी खंड, जिसे हम कह सकते हैं अचीवर सेक्शन। इसमें टोटल पांच क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। पहला प्रश्न है, भाषा के डैश रूप होते हैं। भाषा के कुल दो रूप होते हैं। पहला मौखिक, ये वह रूप है जिसमें भाषा को बोला और सुना जाता है। दूसरा रूप है लिखित, जिसमें भाषा को लिखा और पढ़ा जाता है। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा ख। दूसरा प्रश्न, सुमित एक प्रसिद्ध धावक है। दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द का स्त्रीलिंग शब्द बताइए। इस सेंटेंस में अंडरलाइन वर्ड है धावक। धावक का मतलब होता है एथलीट। तो इसका हमें स्त्रीलिंग यानी फेमिनिन फॉर्म बताना है। तो इसका फेमिनिन हो जाएगा धाविका, जो कि आपको ऑप्शन क में दिख रहा है। तीसरा प्रश्न, जिस प्रकार कठोर का विलोम कोमल होता है, उसी प्रकार उपकार का विलोम है। उपकार का मतलब होता है किसी की भलाई करना, हेल्प करना, सहायता करना। तो उसी तरीके से उसका अपोजिट हो जाएगा किसी का बुरा करना, किसी का नुकसान करना। तो उपकार का ऑपोजिट हो जाएगा ऑप्शन ग, अपकार। चौथा प्रश्न है, विराट कोहली एक प्रसिद्ध खिलाड़ी है। दिए गए वाक्य में रेखांकित शब्द में संज्ञा का भेद बताइए। सो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि संज्ञा के टोटल पांच भेद हैं। ये विराट कोहली जो नाम है यहाँ पर वो व्यक्तिवाचक संज्ञा है। व्यक्तिवाचक संज्ञा किसी विशेष व्यक्ति, स्थान या वस्तु के नाम को निर्देशित करता है। तो यहाँ विराट कोहली जो है एक विशेष व्यक्ति का नाम है, जो कि एक प्रसिद्ध भारतीय क्रिकेटर हैं। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन क, व्यक्तिवाचक। और अंग्रेजी में व्यक्तिवाचक संज्ञा को हम कहेंगे प्रॉपर नाउन। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो हमें यहाँ पे शुद्ध वाक्य यानी जो करेक्ट स्पेलिंग भी हो, ग्रामेटिकल मिस्टेक भी नहीं हो, वैसा सेंटेंस फाइंड करना है। तो सबसे पहले हम क वाला सेंटेंस देख लेते हैं। यह सचिन का घड़ी है। तो यहाँ पर सचिन की घड़ी है होना चाहिए, क्योंकि घड़ी जो है एक स्त्रीलिंग वर्ड है। ख वाला सेंटेंस है, हम पूरे देश में घूमा। तो ये भी अशुद्ध वाक्य है, क्योंकि इसका सही शुद्धि वाक्य जो होगा वो होगा हम पूरे देश में घूमे।
ग वाला सेंटेंस है, मेरे को भोजन चाहिए। तो इसका करेक्ट फॉर्म क्या होगा? मुझे भोजन चाहिए। घ सेंटेंस है, मुझे कल दिल्ली जाना है। तो ये वाला जो सेंटेंस है वो करेक्ट है, शुद्ध वाक्य है ये, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। छठा प्रश्न है, क्रिया के जिस रूप से कार्य के होने के समय का पता चलता है उसे डैश कहते हैं। तो हमें क्रिया के उस रूप से पता चल रहा है कि वो काम किस वक्त हुआ है, उसे हम क्या कहेंगे? काल। और काल को इंग्लिश में कहते हैं टेंस। हम जिसे कहते हैं पास्ट टेंस, तो हम यहाँ पे कहेंगे हिंदी में भूतकाल। देन प्रेजेंट टेंस को कहेंगे वर्तमान काल एंड फ्यूचर टेंस को कहेंगे भविष्य काल। यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ग। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्न संख्या सात और आठ के उत्तर दीजिए। प्रश्न सात है, अच्छा संगीत क्या बदल सकता है? इसका जवाब हमें मिल जाएगा थर्ड सेंटेंस से, जो कि है एक अच्छा संगीत मनुष्य की मन स्थिति में बदलाव लाने में बेहद अहम भूमिका निभाता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। प्रश्न आठ, संगीत हमारी नकारात्मक भावनाओं को किस भावना में बदल सकता है? अगेन इसका आंसर हमें थर्ड सेंटेंस से मिल जा रहा है, संगीत हमारी नकारात्मक भावनाओं को सकारात्मकता में बदल सकता है। तो यहाँ पे संगीत जो है नेगेटिव थॉट्स जो होती हैं, हमारी नेगेटिव फीलिंग्स होती हैं, उन्हें सकारात्मक यानी positive thoughts and positive feelings में चेंज कर देता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ग। नौवां प्रश्न है, भाषाओं तथा उनकी लिपियों के मिलान के उचित विकल्प का चयन कीजिए। लिपि का मतलब होता है स्क्रिप्ट, तो कौन सी भाषा किस स्क्रिप्ट से आई हुई है वो हमें यहाँ पे मैच करना है। सो, यहाँ पे भाषा का पहला वाला है और नंबर है हिंदी, तो हिंदी है देवनागरी लिपि की। देन भाषा है अंग्रेजी, तो अंग्रेजी रोमन लिपि की है। फिर स में है उर्दू, तो उर्दू हो गई फारसी लिपि की। एंड लास्ट द नंबर पर है पंजाबी, तो पंजाबी है गुरुमुखी लिपि की। तो यहाँ पे हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ख। प्रश्न दस, निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़कर उचित विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पे अ है, हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर होते हैं। सो ये वाला जो वाक्य है वो सही है। टोटल वॉवेल्स जो हैं ग्यारह होता है। ब वाक्य है, वचन के दो भेद होते हैं। तो ये वाला जो वाक्य है वो करेक्ट है क्योंकि वचन के दो भेद होते हैं। पहला एक वचन जिसको हम सिंगुलर फॉर्म कहते हैं, दूसरा बहुवचन जिसे हम प्लूरल कहते हैं। तो एग्जाम्पल हो गया लड़का, लड़के, जिसे कि हम इंग्लिश में बोलेंगे बॉय, बॉयज। तितली, तितलियाँ, जिसको आप इंग्लिश में कहेंगे बटरफ्लाई, बटरफ्लाइज।
वाक्य स है, संयुक्त व्यंजनों की संख्या तीन होती है। ये वाला जो स्टेटमेंट है वो गलत है क्योंकि संयुक्त व्यंजनों की संख्या कुल चार होती है। तो यहाँ पर अ और ब वाक्य सही है और स वाक्य गलत है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ग।